भी कि मंदिर अधूरा है वह सिखर कर लिया गया था और उत पर भुर्जवी लगा दिये गया थे टो जो पूरी के संक्राचार जी और जोसी स्पिट के संक्राचार जी ने कहा था कि बिना अधूरा मंदिर धुजवीन असुर वास करेगा अब तो ऐसा नहीं होगा देखे बात ऐसी है इस पर मैं आपको कुछ ग्रंथों से प्रमान देना चाहूंगा जिसमें प्रधान ग्रंथ है अगनी पुरान में बहुत विस्तार से मंदिर के निर्वान की प्रतिष्ठा इत्यादी की विजिदी हुई है तो अगनी पुरान में जो प्रासाद लक्षन व स्थाण बहुत सब्सक्रादा आए इस नहीं सोचना करते हैं है प्रसाद मोर्ती के व्र्युस पर देवत्त्तवी को क्यों नहीं Cabinet ऑनिरुणशन प्रासाद में फिर प्रासाद के मंदर जो प्रतिमा है उसमें और प्रतिमा जिस आधहार पर जिस पीठ पर जिसका पेड़ेश्टल कर सकते हैं अंग्रेजी में उस पर जो इस्थित है वह चार अस्थानों पर देवत्व का संद्धान होता है इसलिए हमारे यहां मांत्रिक परमप्रा सनभिक्य होंगे पर देवत्व का हम पूजय करते हैं और जो शिखर है वो को सामानिय नहीं है सिरस्का गरव उसके उधर में होता है इसलिए कहा अगने पुरान का जो हमने आपको बताया उसमें इसलिए कहा कि प्रतिष्ठा कैसे और दूसरी बात यह है कि जब शिखर नहीं है और आपने पहले तो यह कुतर्ग किया गया जो हिंदुत्व के असास्त्री पैरोकार बने है असास्त्री पक्शधर बने घुमते हैं उनके द्वारा यह कुतर किया गया कि शिखर की नहीं है कि बिना भी प्रतिष्ठा की जा सकती है कि अब लेकिन बात है कि जो शिखर विहिन प्रतश्ठा के पक्षधर है एसे लोग इन प्रमाणों प्रद्यान नहीं देते कि शिखर के अगर शिखर की अनिवारिता सच में नहीं थी तो आनन फानन में प्रतिष्ठा से दो दिन पहले वबास बली लोह टेंट लगा कि और नकली शिखर क्यों खड़ा किया गया और अगर खड़ा किया गया तो इसका आर्थ है कि आप शिखर का महत्त मानते हैं तो उसके बाद क्या करेंगे अस्थाई क्या प्रमान रह जाए यह वर्त्मान शिखर को बनाने के लिए वर्त्मान चिखर तो आप भगवान का मस्तक काटने के दोशी होंगे कि नहीं होनी चाहिए उसको हटा कर नकली धार्मिक्ताव बरने का प्रयास कर रहा है उसके अम्तरका कोई मांते नहीं बात्नों को